Hello my dear friends, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आप पेंट करते हैं या फिर करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाली है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि ये जो हमारा पेंट है वो कपड़े से निकलेगा या नहीं निकलेगा, यानी कि छूट जाएगा या नहीं छूटेगा। इसमें आपको बहुत सारे टिप्स ही बताने वाले हैं। यदि आपका पेंट छूट जाता है कपड़े से तो आप क्या करेंगे, तो कपड़े से वो कभी नहीं छूटेगा, कपड़ा फट जाएगा लेकिन पेंट बाहर नहीं निकलेगा। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आएगा। सो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए अभी हम इसको वॉश करके दिखाएंगे। इस वीडियो को हम अपलोड किए हैं, ये जो डिज़ाइन बनाए हुए हैं उसको हम अपलोड कर चुके हैं, तो अभी तक आप नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। और अभी इस डिज़ाइन को हम वॉश करेंगे। वॉश करने के लिए हम यहाँ पे एक बकेट लिए हैं और पानी लिए हैं उसमें, और एक छोटा सा मग लिए हैं। तो ये डिज़ाइन हम लगभग 20 या 25 दिन पहले बनाए हुए थे। तो देखिए, पेंट करने के तुरंत बाद उसे नहीं धोना है। आप लोग क्या करते हैं कि पेंट करते हैं और सुखा देते हैं, उसके बाद धो देते हैं, तो ऐसे तो पेंट निकलेगा ही। पेंट करने के कम से कम एक सप्ताह बाद ही इसे धोना है, यानी कम से कम एक सप्ताह। ज़्यादा से ज़्यादा आपको मन करे तो 2 माह के बाद धोइए, 1 माह के बाद धोइए, 1 साल के बाद धोइए, लेकिन कम से कम एक सप्ताह तक इसको नहीं धोना है, उसके बाद ही धोना है। तो देखिए ये छूट रहा है। आप लोग कैसे बोलते हैं कि मेरा जो डिज़ाइन है वो कपड़े से निकल गया, ऐसा हमेशा कमेंट आता रहता है मेरे पास। तो हम भी सोचने लगते हैं कि भाई आप लोग का निकल कैसे जाता है पेंट। देखिए तो निकल रहा है, चाहे आप इसको जितना भी रगड़ लीजिए, देखिए थोड़ा सा भी कलर इधर से उधर नहीं हो रहा है, चाहे जितना रगड़ लीजिए। तो अभी आप सबके दिमाग में ये चल रहा होगा कि बहुत चालाक है, सादे पानी से धो रही है इसलिए नहीं छूट रहा है। तो चलिए डिटर्जेंट पाउडर का यूज करके इसे साफ़ करते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। तो ये है detergent powder active wheel two in one, और हम यहाँ पे मग में पानी लिए हैं और फिर देखिए क्या होता है। एक मेरी सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम है खुशबू निशा, तो उनका कमेंट लगातार आ रहा है कुछ दिनों से कि दी ये कपड़े से निकल जाएगा, प्लीज़ वॉश करके आप दिखाइए। तो हम उनको रिप्लाई भी किए, पर शायद उनको संतुष्टि नहीं मिल रहा था। वो बार-बार अभी भी कमेंट करती हैं कि वॉश करके दिखाइए, वॉश करके दिखाइए। तो ये वीडियो मुझे बनाना पड़ा। चलिए कोई नहीं, अब शायद आपके मन में कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा इस वीडियो को देखने के बाद। और फिर भी आपके पास कोई कन्फ्यूज़न रह जाता है या फिर आपके मन में कोई प्रश्न है जिसका जवाब आप जानना चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। और फ्रेंड्स, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आप लोग मेरे ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे ब्लॉग चैनल का नाम है gyanlok ब्यूटी ब्लॉग। तो मैं वहाँ भी काफ़ी यूजफुल वीडियो अपलोड कर रही हूँ। उम्मीद है आप सबको वो चैनल भी काफ़ी उपयोगी लगेगा। तो यदि अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं।
अब तो आप लोगों को विश्वास हो गया होगा ना कि paint नहीं निकलता है।
ये
चलिए इसके ऊपर हम डिटर्जेंट पाउडर डालते हैं, उसके बाद वॉश करते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है।
लिए। ये ये और
तो इसके ऊपर पूरा फैला रहे हैं डिटर्जेंट पाउडर, उसके बाद देखिए क्या होता है।
मतलब इस वीडियो के बाद तो आप सबको संतुष्टि मिल ही जाएगी, कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा इस वीडियो को देखने के बाद। फिर आप लोग कभी कमेंट में ये भी नहीं पूछेंगे कि paint निकलता है या नहीं निकलता है, क्योंकि यहाँ पे सारा कन्फ्यूज़न दूर हो जाने वाला है। देखिए थोड़ा सा भी कोई असर नहीं दिख रहा है इस पर, यानी थोड़ा सा भी paint बाहर नहीं निकल रहा है। तो यदि आप चाहते हैं कि आपका paint ऐसे ही हमेशा बना रहे तो आप कॉटन कपड़े पे paint कीजिए, कॉटन से कभी नहीं निकलता है। क्या इतना रगड़ने के बाद paint छूटा हुआ दिख रहा है? नहीं ना, वो ज्यों का त्यों है, यानी जैसे design बनाया गया था वैसे सेम है। हाँ, कभी-कभी क्या होता है कि आपका paint यदि पुराना है और बहुत ज़्यादा दिन का हो गया है तो थोड़ा सा हल्का हो जाता है, छूटेगा भी नहीं, वो भी नहीं छूटेगा, थोड़ा सा कलर हल्का हो जाएगा धोते धोते कुछ दिन के बाद, लेकिन अचानक से ऐसे कलर निकलेगा नहीं।
थोड़ा सा भी
और यदि आपका सिंथेटिक फाइबर से बना हुआ कपड़ा है, यानी सिंथेटिक क्लॉथ है, तो उससे भी हो सकता है कि थोड़ा निकल जाए, थोड़ा निकलेगा, यानी थोड़ा कलर जो है डाउन होगा, छूटेगा नहीं। अदरवाइज आप चाहते हैं कि थोड़ा भी ना निकले, जैसे आप बना रहे हैं वैसे लास्ट तक बना रहे, तो आप कॉटन क्लॉथ पे कीजिए, कभी नहीं निकलेगा। जैसे आप paint करेंगे वो design जस का तस, जब तक वो कपड़ा रहेगा तब तक वैसे ही रहेगा। कुछ लोग तो ऐसे हैं कि मार्केट से कपड़ा खरीद कर लाते हैं और paint करना शुरू कर देते हैं और फिर बाद में बोलते हैं कि मेरा design जो है पूरा ख़राब हो गया, आ, कपड़े से पूरा कलर निकल गया। तो ऐसे तो होगा ही, क्योंकि जो नया आप कपड़ा खरीदते हैं उसमें केमिकल डालकर उसको टाइट किया गया होता है, तो जब वो बाहर निकलता है उसके साथ साथ paint भी निकल जाता है। तो यदि अभी तक आपको ये पता नहीं है कि paint करने से पहले कपड़े को कैसे तैयार करते हैं paint करने के लिए और उसके बाद क्या करते हैं ताकि जो paint है वो कभी बाहर ना निकले, तो मेरे चैनल पे एक वीडियो अपलोडेड है जिसमें शुरू से अंत तक पूरा प्रोसेस दिखाया गया है कि क्या-क्या करना है, कैसे करना है। तो उस वीडियो को देख लीजिए, वो वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा।
उस वीडियो में पूरा सब कुछ बताया गया है कि paint करने से पहले आपको क्या करना है और paint करने के बाद आपको क्या करना है, ताकि आपका जो design है वो कभी ख़राब ना हो, यानी कि आपका जो कलर है वो कभी कपड़े से ना निकले और उसकी चमक जो है जस की तस बनी रहे। तो बहुत ही यूज़फुल वीडियो है वो, और उसमें मेरा तो एक्सपीरियंस है ही, उसके साथ साथ मेरी मम्मी का भी एक्सपीरियंस है, क्योंकि मेरी मम्मी बहुत सालों से painting करती हैं तो उनका भी एक्सपीरियंस है उसमें। तो उस वीडियो को ज़रूर देखिए यदि आप paint करते हैं तो, क्योंकि वो वीडियो ऐसा है जिसमें जो भी बातें बताई गई है वो हर एक paint करने वाले को जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए, ये design सेम वैसे ही दिख रहा है जैसे कि धोने से पहले दिख रहा था, यानी कि इसमें कोई भी अंतर नहीं हुआ है, थोड़ा सा भी कलर नहीं निकला है। पता नहीं आप लोग कैसे बोलते हैं कि मेरा कलर छूट गया है, छूट जाता है। तो यदि सच में छूट जाता है आपका कलर, इसका मतलब ये है कि आप किसी भी टिप्स को फॉलो नहीं करते हैं। आप डायरेक्ट कपड़ा खरीदते हैं और फिर paint कर देते हैं, और paint करने के बाद धो देते हैं, धोने के बाद तो कलर निकलेगा ही। तो यदि आप भी चाहते हैं कि आपका जो paint है वो कपड़े पे ऐसे टिका रहे हमेशा, जब तक कपड़ा रहे तब तक, तो आप हमारे उस वीडियो को ज़रूर देखिए। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहे हैं, आप वहाँ से भी जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं और उस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। यदि आपको विश्वास ना हो रहा हो तो पहले एक किसी भी design को बना लीजिए उस टिप्स को फॉलो करते हुए, और फिर आपको अगर लगे कि हाँ सच में नहीं निकल रहा है तो फिर उस टिप्स को फॉलो कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार के एक नए कंटेंट के साथ। तब तक आप हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Thanks for watching, bye.